तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे doe की तरफ से प्रोवाइड किए गए mission mathematics class ninth के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे की वर्कशीट को, जो कि 1/11/2023 डेट के लिए है। इससे पहले की सभी वर्कशीट का सॉल्यूशन दोनों मीडियम में अपलोड है, कमेंट में लिंक मिलेगी, देख लो। साथ में मिड टर्म पेपर दोनों शिफ्ट के ऑल सब्जेक्ट आंसर देख सकते हो, एनुअल के लिए प्रैक्टिस कर सकते हो, कमेंट में लिंक मिलेगी। और लास्ट ईयर का एनुअल पेपर भी देख सकते हो विद क्वेश्चन पेपर, साथ में सॉल्यूशन, उसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो कमेंट को चेक कर लेना। क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन है evaluate A plus seven A plus three using a suitable identity. उपयुक्त सर्वसमिका का उपयोग करके ए प्लस सात ए प्लस तीन का मान ज्ञात कीजिए। तो सॉल्यूशन देखो ध्यान से। A plus seven A plus three question में दिया है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में फॉर्मूला अप्लाई करोगे x plus A x plus B, ये इस फॉर्म में है। अब कैसे है, एक्स एक्स पर सेम ए है, ए है दोनों में, ठीक है, देख रहे हो। और ये इक्वल होता है X square plus A plus B bracket बंद एक्स प्लस ए बी के, ठीक है, ये फॉर्मूला है। अब ध्यान से देखो आप, यहाँ पर ए अलग है तो ए पर सेवन है, बी अलग है तो बी पर थ्री है, बाकी एक्स पर ए है, एक्स पर ए है, ये चीज़ ध्यान में रखना। अब इसकी वैल्यू रख दो, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, एक्स पर क्या रखोगे, ए है, ए का स्क्वायर हुआ, ठीक है, प्लस आ गया, ब्रैकेट लगाओ ए, ए पर क्या रखोगे, सेवन, ठीक है, ध्यान रखना। तो सेवन आ गया, प्लस बी, बी पर क्या है आपका थ्री, ठीक है, तो थ्री रखो, ब्रैकेट लगाओ, एक्स, एक्स पर आपका क्या है, ए, ठीक है, जो है वो वैल्यू रख देना, एक्स पर ए प्लस लग गया ए बी, ए पर आपका सेवन है, ठीक है, तो सेवन, अब बीच में यहाँ पर गुणे के निशान आएगा, गुणे लगा दो, बी, बी पर आपका थ्री है तो थ्री लिख दो, ठीक है। आगे सोल्व करोगे तो ए स्क्वायर सेम रहेगा, प्लस सात में तीन प्लस करो दस, और ब्रैकेट हटाओगे ए से मल्टीप्लाई होगा दस ए हो जाएगा, ठीक है। फिर प्लस सात को तीन से गुणा करो, सात तिया इक्कीस, ट्वेंटी वन आएगा। यही आपका आंसर है, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा।
A square plus ten A plus इक्कीस, ठीक है। तो इसी के साथ वर्कशीट कंप्लीट है। कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.